हेलो फ्रेंड्स रेकॉन सिविल अकेडमी के गौवर्मेंट जॉब फॉर सिविल इंजिनियर वीडियो सिरीज में आप सभी का हार्दिक स्वागत है फ्रेंड्स आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि ऐसी वेकेंसी जो अगेन आपको मोटिवेट करेगी कि आप किसी कॉंपुटिटिव एक्जाम की तैयारी करें means अगर आपने एक बार कोई टेकनिकल एक्जाम की स्टेडी फ्रेंड्स थोरोली कर ली है तो फ्रेंड्स ऐसी वेकेंसी आपको आलवेज बूस्ट अप करेगी छोड़के इस्टेट पीएस्टी का एक्जाम फाइट करके वो एई की पोस्ट में जॉइन कर लेते हैं तो ऐसी एक पोस्ट निकली है फ्रेंड्स जेपीएस्टी जारकन पब्लिक सर्विस कमीशन ने एक यूज वेकेंसी निकाली है और आपको प्राउड फील होगा कि संसाधन विभाग मींस WMD Water Management Department पेजल एंग सवच्छता विभाग मींस यहाँ पे पीएची की बात कर रहा है पब्लिक हेल्थ इंजिरिंग जो ओफिशल वेबसाइट रहे कि फ्रेंड्स उसकी है www.jpsc.government.in तो बिफोर डिस्कसिंग दा फ्रेंड्स वेकेंसी मैं आपको बताने वाला हूँ रेकॉन सिविल अकेडमी जे पीसी पोस्ट के लिए एक स्पेशल ओफर भी आपको प्रोवाइड करने वाला लास्ट तक फ्रेंड्स जुड़े रहे हैं इस वीडियो के साथ आपको पता चलेगा कि रेकॉन सिविल अकेडमी का ओफर यहाँ पे क्या है अब आप देख सकते हैं फ्रेंड्स दो ही डिपार्टमेंट की पोस्ट है सिविल और मेकेनिकल की जहां पे 95 पोस्ट है वहाँ सिविल की फ्रेंड्स 5 42 पोस्ट है इसलिए मैं कह रहा हूँ आपको प्राउड फील होगा फ्रेंड्स यहाँ पे ऐसे सिविल इंजिनियर 228 प department में water management department में 288 post है और PHE में friends 26 post है और जो सबसे important चीज है friends ये सारी की सारी post आपको assistant engineer की post में recruit करने वाली है ना कुछ key highlights friends यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे post और बढ़ सकती है और घड़ भी सकती है इसके अलावा friends जो आपको salary मिलेगी 9300 से 34800 का pay scale है 5400 का यहाँ पे grade पे भी रहने वाला है पद यहाँ पे friends इस्थाई है new नितम जो आपकी age limit fix की गई है that is 21 year और maximum age friends यहाँ पे अनरक्षित means unreserved candidate की लिए 35 years है reserved candidate की लिए friends इसको relax भी किया गया है now so requirement है friends वो देख लिए candidate shall possess a degree of regular course in respective branch of engineering means आपको friends AICT approved engineering की degree होनी चाहिए कहीं से भी हो irrespective of your location यहाँ पे कहीं भी mention नहीं किया गया है diploma के लिए post नहीं है friends सिर्फ engineering की अगर आपके पास degree है तभी आप इस post के लिए eligible है other key highlights देख ले friends यहाँ पे जो exam होने वाला है उसका pattern क्या है जो first friends आपका exam होगा जिसको प्रारंभिक परिक्षा यहाँ पे बूला गया है उसमें जो पाठिकरम होने वाला है वो है सामान अध्यन means general knowledge का और दूसरा friends इसी प्रारंभिक परिक्षा में आपके अभी अंत्रन means engineering के दो paper होने वाले आप देख सकते हैं जिसका weightage है 200 marks का इसको और detail में हम लोग friends देखेंगे इसके अलावा जो important चीज़ दी गई है कि mains exam में 10 times students को call किया जाएगा means 542 students है तो friends आप सोचिए 5420 लोगों को यहाँ पे mains के लिए call किया जाने वाला है तो अगर आपने gate ESC की तयारी कर रखी है friends definitely आप इस exam को दीजिए और maximum probability है कि आप mains के exam में बैट पाएंगे आप इसका break up friends एक बार English में यहाँ पे देख सकते हैं जैसे मैंने बताया section 1 में friends objective paper होने वाला है general ability test जिसमें general English और general study इसका भी हम लोग break up देखेंगे जो syllabus दिया हुआ है 2 घंटे का paper 200 marks का friends यहाँ पे आपका exam होगा similarly civil reading paper 1 paper 2 just like ESC friends exam conduct करवाता है वही pattern है 2 घंटे का paper friends paper 1 का होगा 2 घंटे का paper 2 का होगा दोनों का weightage 200-200 marks का है इसके बाद जब आप mains में select होगे friends तो paper 1 तीन घंटे का होगा 200 marks का paper होगा paper 2 friends तीन घंटे का होगा 200 marks का तो total weightage है friends यहाँ पे 1000 marks का इसके अलावा friends part 2 में personality test आपका होने वाला है जिसका weightage है friends 200 marks तो जो mains return exam qualify करेंगे friends वही interview के लिए या personality test के लिए call किये जाएंगे conventional paper friends आपको यहाँ पे English में लिखना होगा तो जैसा मैंने बताया friends 11 नौवंबर तक आपके पास last date है अब यहाँ पे हम लोग एक बाग syllabus पे focus कर ले friends यहाँ पे syllabus जो दिया हुआ paper 1 paper 2 का मैं आपको बता रहा हूं कि यह notification के साथ syllabus दोनों document आप friends हमारे description box से download कर सकते हैं अब देखिए यहाँ पे लिखा हुआ objective और conventional जो test paper आपका conduct होने वाला है उसका friends syllabus same है तो technical part discuss करने से पहले मैं आपको बता दू general ability में general English और general study का part आने वाला है जिसमें general study में current events और friends history of India, geography of nature यह सब friends part cover किया गया है इसके अलावा technical की मैं बात कर रहा था building materials, solid mechanics, structure analysis, design of steel structure, design of concrete and machinery structure, construction practice, planning and management, paper 2 की बात कर लें friends fluid mechanics, open channel flow, pipe flow, hydraulic machine, hydropower, hydrology, water source engine, environmental engine में water supply, waste water engine, solid waste management, air and noise pollution similarly soil mechanics, foundation engine, survey, transportation engine, तो friends कहीं न कहीं पूरा gate E.S.C. का slabers यहाँ पे cover किया गया है अब मैं आपको बता हूं friends यहाँ पे Rekon Civil Academy आपको क्या offer प्रोवाइड कर रहा है friends courses के लिए आप हमारी official website rcaonline.in विजिट कर सकते हैं यहाँ पे अगर आप Rekon courses में click करेंगे friends तो यहाँ पे different courses आपको मिल जाएंगे यहाँ पे बात करते हैं subjects की because entire course आपके यहाँ पे JPSC के लिए काम नहीं आने वाला तो just मैं click करता हूं friends यहाँ पे pro course प्रो में देखिए आपको different subjects यहाँ पे मिल जाएंगे like solid mechanics, structure analysis और इसमें वही syllabus cover किया गया है जो friends gate ESC या JPSC का जो syllabus अभी आप देख रहे हो friends यहाँ पे number of lectures 49 से for example structure analysis के 49 lectures है 3000 इसकी cost है इससे दाना से friends सारे subjects जो आप पढ़ते हैं gate ESC में उसकी cost और number of video lectures दिये हुए तो recall civil academy जो friends आपको offer करने वाला है उसका break up मैं friends आपको एक बार दिखा दूँ screen में देख सकते हैं friends यहाँ पे solid mechanics course fees है 2200 रुपे 36 वीडियो आपको मिलेंगे similarly structure analysis 3000 रुपे 49 video lectures मिलने वाले हैं like सारे subjects friends मैंने यहाँ पे arrange कर दिये हैं total 13 subjects हैं और total course fees की बात करें तो 29700 अगर आप individual subjects लेते लेते इसको count करेंगे तो total 29700 का sum होगा total number of video lectures जो आपको पढ़ने हैं friends that would be 442 video lectures इस सारे के सारे videos आप one time डाउनलोड करके multiple time देख सकेंगे सारे HD videos हैं इसके साथ आपको notes मिलने वाले हैं friends test series मिलने वाली हैं और बात करें important cost की कि यह 29700 रुपे का package आपको सिर्फ 20,000 रुपीज में मिल जाएगा अगर यह entire course आप एक बार में लेते हैं तो friends आपको इसकी cost देनी होगी सिर्फ और सिर्फ 20,000 रुपीज तो ऐसे student friends जो high fees देख के course की तयारी नहीं कर पाते हैं उनके लिए बहुत काम आने वाला है friends एक nominal fees दे कि आप entire course की study कर सकते हैं मैंने आपको बताया कि एक बार आपको technical subjects की थोरो study करनी पड़ेगी इसके बाद आप किसी भी state level का exam fight कीजिए सेंटल का exam fight कीजिए स्लेबस में बहुत ज़्यादा फरक नहीं पढ़ने वाला friends तो course के regarding आपको कोई भी जानकारी चाहिए तो friends आप screen में दिये गए number पे आप हमें call करके या whatsapp करके पूछ सकते हैं या आप friends exam की तयारी के लिए हमसे personal guidance भी इस number पे ले सकते हैं friends इसी तरह government job की notification आपको घर बैठे चाहिए तो इस वीडियो को like कीजिए share कीजिए ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुचाईए till then keep watching Rekon Civil Academy videos enjoy your engineering and all the very best from team Rekon Civil Academy